हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी होगी। आप अपने घरों में स्वस्थ और मस्त होंगे, इसी उम्मीद के साथ आज की बात हम करते हैं आपसे। हम आज आपकी बात Navodaya एंट्रेंस एग्जाम 2024 20 जनवरी को होने वाले पेपर को लेकर के बात करेंगे। हमारी बातें होंगी रिजल्ट को लेकर के, हमारी बातें होंगी आज आपके द्वारा किए गए कमेंट को लेकर के। आपके कमेंट हमारे जो हैं ये बूस्ट करते हैं, हमें एनर्जी देते हैं, और जब हम जवाब आपको देते हैं और आप जब संतुष्ट होते हैं उसके बाद तो बूझिए कि भोजन बड़े आराम से पचते हैं, बहुत मजा आता है, लगता है कि नहीं सही जगह पर और सही बात कर रहे हैं। तो आज की स्टार्ट करते हैं बातें, और जैसा कि आप, हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आप देखने के स्टार्ट में ही सोच लिया होगा कि Navodaya Result से लेकर के सर कोई बड़ी खबर देने वाले हैं। जी बड़ी खबर कहें या इंपॉर्टेंट खबर कहें, जो भी खबर कहें वो सब आपके सामने आज और अभी हम लेकर के आएंगे। लेकिन हम सबसे पहले बात करते हैं जो आपके द्वारा कमेंट किए गए हैं। उन कमेंटों के बाद हम आपको बताने वाले हैं कि हम भी बहुत परेशान हैं। क्यों परेशान हैं वो बात हम बाद में करते हैं, लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं किससे, आपके कमेंट से। आपके कमेंट से शुरुआत करते हैं और पहले कमेंट को लेकर के आते हैं। ये जरूरी नहीं है कि मैं सीरियल वाइज सारे कमेंट लेके आ रहा हूं, लेकिन ये कमेंट जो मेरे सामने पहला है कि 70-80 में, मतलब 80 प्रश्न होते हैं, जैसा कि आपको पता है 40 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के होते हैं, 20 क्वेश्चन आपके मैथ के होते हैं और 20 ही क्वेश्चन आपके हिंदी के होते हैं, मतलब भाषा के होते हैं। और कुल मिला के जो 80 क्वेश्चन होते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन 1.25 का होता है। और आपको इसमें पास होने के लिए 40% Number किसी भी हालत में लाने होते हैं। 40% Number किसी भी हालत में लाने होते हैं। कहने का मतलब 100 में 40 Number होने पर आप Navodaya में पास हो जाते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि आपके selection हो जाए। selection पाने के लिए उस जिले की स्थिति के अनुसार आपके Number होने चाहिए, तब जाकर के आपके selection होते हैं। और प्रत्येक पार्ट में अलग-अलग भी आपके 40% Number होने चाहिए या 40% क्वेश्चन सही होने चाहिए। ये इंपॉर्टेंट बात मैंने पहले ही आपको बता दी। आगे स्टार्ट करते हैं। तीनों ने कहा कि सर 80 क्वेश्चन में 70 क्वेश्चन मेरा सही है, मैं जनरल बॉय हूं, रूरल, टोटल 936 बच्चों ने एग्जाम दिए हैं, जिले में selection होगा बिहार। 936 अगर फॉर्म पड़े होंगे बाबू तो 800 लोगों ने पेपर दिया होगा। अगर 936 लोगों ने पेपर दिया है तो जाहिर सी बात है 1000-1200 फॉर्म पड़े होंगे, तो 100-200 तो पहले ही छट गए। ऐसे ही दूसरी चीज जो है, ये 936 जो फॉर्म पड़े हैं, लेकिन इसमें 200 बच्चे ही होंगे जो कि कंपटीशन देंगे आपको, जो कि आपको चुनौती देंगे।
उसमें 80 सीट है। आप समझ सकते हैं कि आपने 70 नंबर जो लाया है ना, ढेर सारे बच्चों से ऊपर से 25-30 बच्चों के अंदर आप आ गए। 70 क्वेश्चन सही करना बहुत बड़ी बात होती है, इतना आसान नहीं है। कहना, कथनी और करनी में लोगों के बड़े अंतर होते हैं और आपके 70 क्वेश्चन आपको इस बार Navodaya में selection तक ले जाएंगे, बिल्कुल उम्मीद करिएगा। ये मैं कह रहा हूं और मैं आ, हवाई फायरिंग नहीं कर रहा हूं, मैं ईमानदारी से कह रहा हूं। ये आपकी मेहनत, आप फाइव क्लास के बच्चे हैं। अगर देखिए ईमानदारी की बात है, बुरा मत लगे आपको कि आप सर ऐसे कह रहे हैं, लेकिन मैं आपको नहीं जानता ना, लेकिन आप जो बता रहे हैं मैं यही मानता हूं कि आपके कमेंट जो हैं यही मुझे बताते हैं कि आप फाइव क्लास के बच्चे हैं और आप सत्तर क्वेश्चन सही किए हैं। आपका selection होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। सत्तर क्वेश्चन भाई, मैं मैं एज ए टीचर हूं, मैं एग्जाम में बैठ जाऊंगा तो दो तीन गलतियां तो मुझसे हो जाएंगी यार, मानवीय भूल के तौर पे हो जाएगी। और आप तो बच्चे हैं, लेकिन पता नहीं क्यों कैसे, अभी तो कुछ बच्चों ने कमेंट किया था पिछलों में, दो तीन ऐसे बच्चों ने कमेंट किया हंड्रेड परसेंट सही है। मालूम नहीं वो हमारा मजाक उड़ा रहे हैं कि अपने मजाक बन रहे हैं, वो तो बात जाने। लेकिन अगर ऐसा किया है एक्सेलेंट है, कर सकते हैं। ऐसा नहीं मैं कह रहा हूं कि किया नहीं जा सकता है, किया जा सकता है, बट बात यही है कि कुछ भूलें हो जाती हैं। और सत्तर क्वेश्चन आपके सही हैं, आप श्योर रहिए एडमिशन होगा आपका। सर मोटिवेशन करने के लिए आपको दिल से आभार। शादाब जी बोल रहे हैं शायद जी, दिल से आभार आपको भी कि हमारी वीडियो आप देखें और आपको मैं कहीं या थोड़ा सा एक परसेंट भी मोटिवेट कर पाया, ठीक है, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। यूट्यूब पे आकर के और इस तरह से एक अनजान जो मेरे लिए है, मैं आपके लिए अनजान, और हमने कुछ बातें ऐसी बोली जो आपको मोटिवेट कर गई, तो बहुत खुशी है मेरे अंदर कि मैं इस काबिल हूं। और आप अगर ऐसा कहते हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मुझे इस लायक समझते हैं। आगे है संदीप जी हैं, ये कह रहे हैं सर हमारे कमेंट का जवाब देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जी मैं एक बार फिर कहूं कि आपको कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे है विजय दोरी दोदरिया है, कुछ लाइक किए हैं, कोई बात नहीं, धन्यवाद। सर 80.66 रूरल, शायद कुछ और लिखना चाह रहे होंगे, selection होगा क्या? अब जो भी हो, अगर 80.66 है तो नंबर बहुत अच्छे नहीं है, लेकिन बहुत खराब भी नहीं है, उम्मीद आप कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। सर आपकी जानकारी बिल्कुल क्लियर होती है, आज तक जितने सवाल किए सारे सवालों का संतोषजनक उत्तर मिला है। सर आपसे बहुत इंप्रेस हूं, रोज सबसे पहले सुबह आपका पूरा वीडियो देखती हूं, आप बहुत अच्छे से समझाते हैं। Thank you so much, thank you so much आपको जी।
Thank you so much कि आप मेरी पूरी वीडियो देखती हैं और आप हमारे ऐसे अब देखने वाले हो गए हमारे यूट्यूब चैनल को, जिनसे मैं मतलब मैं खुद इंप्रेस हूं। लगातार आपके कमेंट आ रहे हैं और ऐसे कमेंट जो दिल को छू जाते हैं और बहुत अच्छा लगता है आपकी बातें सुन करके कि आप पूरी वीडियो देखती हैं और हमारी वीडियो आपके किसी काम आता है, ये भी सबसे अच्छी बात लगती है। तो बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए। हम जनरल हैं मेरठ से और 82.5 है, रूरल बॉय हैं हैं, क्या selection हो जाएगा? थोड़ा सा जनरल के लेकर के नंबर तो कम है, इसमें कोई दो राय नहीं कि नंबर आपके कम है। सेकंड लिस्ट का आप वेट कर सकते हैं। फर्स्ट लिस्ट में लक बाई चांस आपकी तकदीर अच्छी रही तो शायद हो जाए, वरना सेकंड लिस्ट के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। संजय साहू जी कह रहे हैं सर मेरे बेटे का 80 में पैंसठ क्वेश्चन सही है, जिला मुंगेली है, तो 80 में अगर पैंसठ क्वेश्चन सही है मतलब 15 क्वेश्चन आपके गलत है, तो 15 गलत है तो selection से आप बहुत दूर नहीं है। लेकिन ये भी नहीं कहा जा सकता बहुत क्लियर रूप से कि selection आपके हो जाएंगे। लेकिन मैं बिल्कुल उम्मीद आपको दिलाता हूं कि ये नंबर कहीं आपके बच्चे के कम नहीं, नाराज ना होइएगा उस बच्चे से। वो बच्चा आपका बहुत अच्छा मेहनत किया है, 65 क्वेश्चन सही करना आसान नहीं है। पेपर लेकर के सामने अगर कोई बैठे तब समझ में आता है, और ऐसे बोल देना तो आसान सबके लिए है ना। तो बच्चा कहीं कमजोर नहीं है आपका, बच्चा मेहनती है, उसे और मेहनत कराने की जरूरत है। selection हो ना हो ये अलग बात है, हम कोशिश ना करें ये गलत बात है। तो बच्चा कोशिश करवाइए, आगे वो बड़ा रिजल्ट आपको देगा। अगर इसमें नहीं हुआ तो मैंने कहता नहीं हुआ, चांस पूरे हैं, बट वही है कि थोड़े से दूर लग रहे हैं, जो कि सेकंड हो सकता है लिस्ट में हो जाए। लेकिन ये आपको समझना चाहिए कि मेरा बच्चा गड़बड़ नहीं है, अच्छा है, कहीं थोड़े बहुत इधर उधर मिस्टेक हो गए। सर मेरा 50 में 48 क्वेश्चन, क्वेश्चन नहीं बाबू ये आपके नंबर होंगे, क्योंकि क्वेश्चन तो 40 ही होता है रीजनिंग का। 50 में 48 नंबर बहुत अच्छा है। और मैथ में 25 में 18, मतलब 25 नंबर में 18 नंबर है, तो ये भी अच्छा है। तो यहां पे आपके हो गए 4 1 5 2 6, हाँ 5 2 7, सॉरी 7 8, लगभग हमको लग रहा है कि आपके सत्तासी सतासी नंबर जा रहे हैं क्या? अगर सत्तासी सतासी नंबर है मतलब 90 के आसपास हैं। और आप ये बता रहे हैं कि मेरा selection हो जाएगा कि नहीं, शायद ये आप पूछना चाह रहे हैं। आनंद यादव जी हैं, ओबीसी से आप आएंगे। आनंद यादव जी, मैं आपको ये बता दूं कि आप बहुत करीब हैं selection के, बहुत करीब हैं। मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आपका selection होना चाहिए इस बार। अच्छा नंबर है, आप 90 के पास हैं और 90 पर होने पर तो selection कंफर्म है, और 90 के बिल्कुल पास है, मान के चलिए कि आपका भी selection कंफर्म ही है। डोली यादव मैनपुरी ओबीसी ग्रामीण हूं 10, हिंदी 11, मैथ 47 क्वेश्चन, क्या मेरा selection होगा? शायद पूरा आपने सैतालीस किया है या क्या है मैं पूरा समझ नहीं पा रहा हूं, बट अगर सैतालीस क्वेश्चन केवल आपने किया है तो बहुत संकट के बादल है, बहुत ही खराब स्थिति उस जिले की होगी, तब आपके selection हो पाएंगे। बट डोली यादव जी कोई दिक्कत नहीं है, लाइफ यहीं पे थोड़ा नहीं खत्म होती है। आपने शुरू तो किया, हाँ, जो शुरू ही नहीं किया उसके बारे में सोचिए, तो आप बहुत लोगों से आगे हैं, अभी भी शुरू तो किया है ना, आगे इसी तरह चलते रहिए। एक ऐसा समय आएगा कि आप जिस मंजिल तक पहुंचना चाह रही हो वो बहुत दूर नजर नहीं आएगा। तो आगे बढ़ते हैं हम। सर मैं एमपी के Rewa district class six SC eighty two number है, क्या selection होगा? बाबू बात तो यही बात है कि मैं selection होगा या ना होगा कंप्लीट कैसे बता दूं, बट 82 Number आपके कम कहीं नहीं है, ये आप मान लीजिए ना। देखिए पेपर हमारा अच्छा होना चाहिए, हमने जो पढ़ा है उसके हिसाब से पेपर अच्छा होना चाहिए। selection selection होना ना होना ये तो हमारे सिस्टम के हाथ में है ना। सबसे बड़ी बात है selection होना ना होना ये सिस्टम है एक, क्योंकि आप जब क्लियर ही नहीं कर पा रहे हैं आपके सिस्टम कि आपके Number कितने हैं, आपके क्वेश्चन कितने सही है, कितने Number वालों को आप ले रहे हो, कितने Number वाले छट रहे हैं, या जो पास नहीं हुए उनके Number कितने, जो पास हुए, तब तो हम जान पाए कि हमारे Number इतने, हमारे नहीं हो पा रहे हैं इतने Number वालों का। जब सिस्टम ही नहीं बता रहा है तो फिर आप 82 Number जो लाए हैं ना 100 में बहुत Number होता है, ठीक है, किसी जगह एडमिशन लेने के लिए बहुत Number होता है। एससी रूरल सर 88.75 झारखंड बोकारो से होगा क्या? 88.75 एससी से है, कंफर्म मानिए आपके होने चाहिए और होंगे, कंफर्म होंगे। विजय कुमार जी सर मेरा चौहत्तर क्वेश्चन सही है। विजय जी अगर चौहत्तर क्वेश्चन आप किसी भी ग्रुप से होंगे selection आपके पक्के होंगे। सर मुझे 85 मिलेगा, मुझे सीट मिलेगा क्या? जी सीट मिलेगा क्या पूछ रहे हैं 85 पे, मालूम नहीं किस ग्रुप से है आप, बट हैदर अली जी आ, मैं उम्मीद करता हूं कि आप क्यों एक Navodaya की सीट मिले। 96.25 ओबीसी रूरल बॉय धनबाद झारखंड से 96.25। देखिए भाई साहब हेमंत जी आप बिल्कुल selection होगा, 100% मैं कहता हूं कि आपके selection होंगे अगर 96.25 Number आप जो बता रहे हैं कि सही है तो। आगे है आनंद यादव जी, सर मैं अमेठी जिला से हूं और मेरा 90% ओबीसी गांव से हूं, मेरा selection होगा क्या? बिल्कुल आपका selection होगा 90%। आप गांव से हो शहर से हो इससे फर्क नहीं पड़ता बाबू, बाबू ये फर्क पड़ता है कि आपका स्कूल शहरी या ग्रामीण है। अगर ग्रामीण है तो आपके 100% चांसेस हैं आपके एडमिशन इस बार होंगे। सर मेरी बिटिया बारमर से ओबीसी ग्रामीण है, सड़सठ Number है, सड़सठ Number है सर, तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, लेकिन सड़सठ क्वेश्चन है तो कंफर्म मानिए कि हो जाएगा। सर काल के कमेंट का प्लीज रिप्लाई।
आ, मैंने आपके कमेंट का रिप्लाई नहीं किया है, शायद आपको कमेंट फिर कर देना चाहिए। मैं जाके अगर ढूंढूंगा तो शायद वो कमेंट न मिले मुझे। हाँ मिलेगा तो काफी मेहनत करना पड़ेगा। पहले पता नहीं था ना, कमेंट पहले देखा होता तो ढूंढ के रखता, अब ढूंढूंगा तो आपको बैठ के यहाँ पे वेट करना होगा। आइए रितेश कुमार जी कह रहे हैं 91.25 Nawada district Bihar OBC boy rural, क्या यहाँ का कट ऑफ ज्यादा जाता है सर, क्या मेरा होगा? नवादा डिस्ट्रिक्ट बिहार कितना हो कट ऑफ जाएगा बाबू? ये जो नंबरवा आपका है ना बहुत जबरदस्त है, इतना जबरदस्त है कि कितना हो कट ऑफ जाएगा आपको तो एक सीट मिलेगी ही मिलेगी ना, चाहे वो 80 नंबर वाली मिले, चाहे वो 50 नंबर वाली मिले, चाहे 30 नंबर वाली मिलेगा तो जरूर मिलेगा आपको। ठीक है, आगे है सर 100 मार्क्स रूरल बिहार। अरे भैया 100 मार्क्स, एक्सीलेंट, आपको जय हिंद। गजब के आपके परफॉर्मेंस है भाई, 100 में 100। अरे हमको बैठा दो, हम कोनो भूल कर देंगे रंगने में, लेकिन आप तो एक्सीलेंट मार्क है गुरु। आप प्रांजल गुप्ता जी कहते हैं सर मैं जौनपुर डिस्ट्रिक्ट से रूरल से हूं। जी आप जौनपुर डिस्ट्रिक्ट रूरल से होंगे प्रांजल, अगर आपके नंबर अच्छे होंगे 90 प्लस के पास जा रहे होंगे तो आपके selection कंफर्म होंगे, या 70 प्लस आपके क्वेश्चन होंगे तो भी आपके selection कंफर्म है। आगे कह रहे हैं सर मेरा 65 क्वेश्चन राइट है, रूरल गर्ल ओबीसी हूं, मेरा एडमिशन एम्बिशन लिखा गया, कोई बात नहीं, एडमिशन होगा क्या जी? 65 आप गर्ल हैं तो उम्मीद बिल्कुल करिए, क्योंकि आपके लिए 28 सीट होती है पचहत्तर अस्सी में से, उस 28 में एक आपका नाम हमको दिख रहा है। ठीक है, 92.5 विजय कुमार जी कह रहे हैं ओबीसी बिहार, तो विजय जी अगर 96 पॉइंट आपके 5 हैं तो आप 92.5 हैं तो बिल्कुल उम्मीद करिए कि आपकी सीट एक पक्की है। सर मेरा 89% है ओबीसी गाजीपुर से, गाजीपुर में बड़ा खतरनाक मूड होता है एकता यादव जी, वहां पे मेरिट बड़ी ज्यादा जाती है, लेकिन इस बार वहां की भी मेरिट कम जाएगी ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि ढेर सारे नियम कानून एक साथ लागू होने जा रहे हैं। तो 89% आपके हैं, 11 ही नंबर तो कम है, हाँ 11 ही नंबर तो कम है और सीट 80 है, आपके selection होंगे कंफर्म। आनंद यादव जी सर मेरा 70 क्वेश्चन सही है, आनंद यादव जी बता रहे हैं 70 क्वेश्चन सही है, मेरा कितना परसेंट बनना आ, ना, क्या मैं Navodaya में selection हो जाएगा? जी 70 क्वेश्चन यदि आपके सही आनंद जी, तो मैं आपको बता दूं 70 क्वेश्चन आपके सही हैं तो आनंद जी इसमें आप क्या कर लीजिए 1.25 से गुणा कर लीजिए। अगर 1.25 से आनंद जी गुणा करेंगे तो सात पचे पैंतीस होता है, सात दूना के चौदह तीन सत्रह होता है, और सात एक कम सात एक आठ होता है, वन डिजिट पर डेसिमल 87.5। तो मेरा कहना है जिनके 70 क्वेश्चन सही हैं उनके selection इस बार कंफर्म है। तो 87.5 यदि आपके नंबर आ रहे हैं 70 क्वेश्चन राइट करने पर, तो मैं आपको बता दूं कि आपके selection भी कंफर्म है। शायद मेरी बातें आप समझ पाए होंगे आनंद जी। यहां पे आपके अगला है सर मेरा नेम हेम पुष्पा नेतम है, एसटी से हूं और गरियाबाद जिला से हूं। जीत कब तक अब आएगा सर? और मेरा 10 क्वेश्चन गलत है। 10 क्वेश्चन गलत मतलब 70, अभी जो बात बताया आपके भी 87.5 नंबर आ रहे होंगे और यहाँ पे selection आपके कंफर्म होने वाले हैं। सर मैं अर्पित कुशवाहा, कन्नौज रूरल, मेंटल में उनतालीस, हिंदी में 18 और मैथ में 11 क्वेश्चन है, क्या मेरा selection होगा? स्कोर 85 हो रहा है। 85 हो रहा है बाबू तो अच्छे स्कोर है, बहुत अच्छे स्कोर है, आप इसको अन्यथा मत लीजिएगा। अगर selection कहीं से किसी कारणवश होते नहीं है तो आप बिल्कुल नाराज ना होइएगा, लेकिन मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आपका selection हो जाए। नाराज इसलिए नहीं बोला क्योंकि आपके नंबर अच्छे हैं, अगर नहीं होंगे तो वही बात है कि ये किसका एडमिशन लेते हैं किसका नहीं लेते हैं, खुद ही क्लियर नहीं चल पाता है ना। आगे है एमपी टिकमगाह ब्लॉक फाइव मैक्स नाइन्टी है, ओबीसी है, ग्रामीण क्षेत्र के, समझ नहीं पाया आप। अगर 90 नंबर आपके हैं तो कंफर्म selection मानिए, कोई रोक नहीं पाएगा। रिजल्ट कब आएगा सर सिक्स का? रिजल्ट कब आएगा सर सिक्स का? बहुत जल्दी जवाब दे रहे हैं, घबराइए नहीं। सर मेरे बेटे का 80 में तिरसठ चाहिए, झारखंड लोधा जिले से है, क्या selection होगा? 80 में तिरसठ मतलब तेरह सत्रह क्वेश्चन गलत है, संकट है <laughs> लेकिन उम्मीद करिए कि हो जाए, नहीं तो सेकंड लिस्ट में हो जाए, लेकिन हो जाने तो अच्छा लगेगा। क्यों? क्योंकि बहुत खराब नंबर भी आपके नहीं है, सत्रह क्वेश्चन हो सकते हैं गलत। आगे है गर्ल है पीलीभीत उत्तर प्रदेश 87 ओबीसी। बिल्कुल बिटिया, बिल्कुल उम्मीद है पूरी कि आपका selection हो जाए 87 Number पे। 70 प्लस नंबर 87.5 होता है 70 पर, तो हमें लग रहा है 70 के आसपास आप नंबर क्वेश्चन सही किए हैं। आगे है सर्च नाइन, सर नाइन्थ का जनरल का सीट होता है Navodaya में, सर्च चंडीगढ़ में लोग कह रहे हैं कि सीट नहीं है। जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, अगर वो कह रहे हैं तो हो सकता है कि नहीं हो। सीट कैसे होगी? अगर वो पेपर करवाए होंगे तो कुछ सीट होगी, लेकिन हो सकता है कि Navodaya की ना हो वो सीट। जैसे क्या होता है, जो बच्चे एडमिशन नौ में लिए रहते हैं, छह में जैसे ले लिए, सात पढ़े आठ पढ़े, नौ तक जाते जाते कुछ बच्चे वहां से निकल जाते हैं, या कुछ बच्चों ने क्या किया, हो सकता है एक बार कोशिश की आप नाइन्थ के लिए कहीं किसी दूसरे यूनिवर्सिटी में, जैसे अलीगढ़ में कुछ बच्चों ने कोशिश की और वहां पे उनका एडमिशन हो जाता है तो यहाँ पे छोड़ देते हैं। जब ये यहाँ पे छोड़ते हैं, ध्यान दीजिएगा, जब ये यहाँ जो छोड़ते हैं तो कुछ सीटें खाली होती है, क्योंकि 80 सीटें लेकर के इनको नाइन्थ तक जाना होता है और वहां पे कुछ सीटें यदि खाली हो जाती है, बच्चे चले जाते हैं, तो उन्हीं के बदले में इनको क्या करना होता है, नाइन्थ के लिए टेस्ट करवाना पड़ता है। मान लीजिए 10 बच्चे चले गए तो 10 सीट खाली हो गई, और अगर 10 ओबीसी के बच्चे गए हैं, ध्यान दीजिए यहाँ पे आपने कैटेगरी वाइज एडमिशन ले रहे हैं, कैटेगरी वाइज ले रहे हैं तो वहां पर भी जो बच्चा जा रहा है अगर वो ओबीसी का जा रहा है तो 10 सीट ओबीसी की हो जाएगी, अगर जनरल का उसमें 3 है तो 3 जनरल का हो जाएगा, बकिया ओबीसी या एससी एसटी का। तो ये बात मेरी शायद आप समझ गए होंगे, यही चक्कर होगा, हो सकता है कि न हो, और सीटें काफी कम होती है। सर मेरा 77.5 आया है, धैर्य कुमार भी 77.5% अगर आपके नंबर हैं तो बहुत अच्छे तो नंबर नहीं है धैर्य कुमार जी, धैर्य रखिए, नाम के अनुसार काम करिए और इंतजार का फल मीठा होता, आपको भी पता है, बिल्कुल मीठा मीठा आपको शायद मिल जाए। अशोक कुमार जी कह रहे हैं सर मैं अंश मनी रूरल से हूं और 76 क्वेश्चन सही है 100 में, जी भी 95 नंबर आप जा रहे हैं, 76 क्वेश्चन राइट। इसके बाद आप कह रहे हैं सर मेरा selection होगा कि नहीं होगा? भाई 100% होगा, और बड़े अच्छे हैं आप, धैर्य और मतलब धैर्य क्या कहूं उसको, कह सकता हूं कि आप बहुत ही नोबल हैं कि इतने नंबर लाने के बाद भी आप ये सोच रहे हैं कि मेरे एडमिशन होंगे कि नहीं होंगे। ना जी, आपके एडमिशन पक्के होंगे 100%। आपका नहीं होगा तो जिले में होगा किसका, ये भी तो बात है। आगे है सर मैं महाराष्ट्र चंद्रपुर ओबीसी से हूं, मेरा 74 मार्क्स सही है, 74 मार्क्स है जी, तो थोड़े कठिनाई हो सकती है आपको एडमिशन में, मगर 74 क्वेश्चन राइट होंगे तो 100% एडमिशन है। सर मैं पिछली बार आपको कमेंट किया था और आपने मेरे कमेंट का आंसर इस वीडियो में नहीं दिए हैं, तो सर मेरे मेंटल एबिलिटी में 50 में 50 आए हैं, मैथ में 25 में 18 और लैंग्वेज में 25 में 25 आए हैं, क्या मैं सेलेक्ट हूं? अंगू ओबीसी जबलपुर से हूं। अरे क्या बात करते हैं आप, आपका अगर selection नहीं हुआ ना तो Navodaya में किसी का selection नहीं होगा, ये भी मैं आपको बता दे रहा हूं। आपके 100% selection होंगे। बताइए आपके केवल और केवल 7 नंबर कम है, 93 नंबर है भाई, किसका selection होगा? 93 में 7 नंबर के अंदर कहां 80 सीटें आ जाएंगी? ऐसा हो नहीं सकता, आपके selection कंफर्म है। अगर नहीं मैंने वीडियो का आपके जवाब दे पाया था, इसमें दे दे रहा हूं, बुरा ना मानिएगा, शायद नजर पे ना पड़ा हो। सर Navodaya परीक्षा रिजल्ट कब है, किस तारीख को?
बताऊंगा, धैर्य थोड़ा सा रखिए। घर में आ, घर में अमन कुमार देवरिया सर मैं शायद लिखना चाह रहे थे, जिला का रहने वाला हूं, उत्तर प्रदेश का। मेरा 78 क्वेश्चन सही है, 78 क्वेश्चन सही है बाबू, 100% एडमिशन आपका होगा। मैं भी आप ही के पड़ोसी में इस समय कार्यरत हूँ, एक सरकारी विद्यालय में एक अध्यापक हूँ और आप ही के जिले में बगल में, आपके जिले से बगल के जिले में मैं हूँ। तो मेरिट बड़ी ज़्यादा जाती है इधर के क्षेत्रों में, लेकिन मुझे इस बार उम्मीद है कि मेरिट कम जाएगी। और हाँ, मेरिट ज़्यादा भी जाए तो आपको कौन सा दिक्कत है भाई, ये दो क्वेश्चन केवल गलत है, आपके तो कंफर्म है एडमिशन। आगे सर मैं बिहार से नालंदा डिस्ट्रिक्ट से हूँ, मेरा 92.50 नंबर है, ओबीसी रूरल 92.50 पर 90 प्लस पे मैंने आपको बिल्कुल बता दिया है कि आपके एडमिशन को कोई रोक नहीं सकता। मैं यूपी झांसी से हूं और 75 क्वेश्चन सही है जी, 75 क्वेश्चन सही है, कोई नहीं रोक सकता। पांच क्वेश्चन तो किसी के भी गलत हो सकते हैं ना, हमको भी उठा दो, हम भी गलत कर देंगे। आगे चलते हैं। अफसाना कुमार डिस्ट्रिक्ट गिरिडीह झारखंड ओबीसी में 16 आपके यहाँ पे, 19 यहाँ पे हैं और 40 यहाँ पे, तो 40 एक पचास पचास साठ सत्तर पचहत्तर क्वेश्चन आपके सही हो। माय गॉड, पचहत्तर क्वेश्चन सही है और कह रहे हैं एडमिशन, अरे कंफर्म होगा, कौन रोकेगा भैया, कोई नहीं रोक सकता। सर मैं 80 में 60 सही की हूँ, एससी हूँ, एससी है इसलिए उम्मीद की जा सकती है, वरना नंबर तो कम है। सर जी नमस्कार, आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमारे कमेंट पढ़ने के लिए। हमारा बेटा राहुल राज एससी श्रीवास्तव यूपी से हूँ, हमारे यहाँ पांच ब्लॉक है, हमारा लड़का 87.5 है, क्या होगा जी? आपके यहाँ पांच ब्लॉक हैं, 87.5 लड़का पाया है। आपकी जो कंडीशन बता रहे हैं इस कंडीशन के हिसाब से मैं कह रहा हूं कि आपके बच्चे का कंफर्म एडमिशन होना चाहिए, कंफर्म एडमिशन होना चाहिए आपके बच्चे का, क्योंकि ब्लॉक काफी कम है और आपके यहाँ चालीस सीट है या अस्सी, अगर चालीस होगी तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, फिर भी होना चाहिए। मुझे लग रहा है नंबर बहुत कम नहीं है, 87 नंबर बहुत है, 70 के आसपास क्वेश्चन सही किया है, ये बहुत है, कंफर्म मानिए आप। 77 आंसर करेक्ट है, Belgaum district general boy urban, जी बिल्कुल कंफर्म होगा, अर्बन से है तो भी टक्कर देंगे आप, 25 सीट मिलेगी ना आपको, उसी में आप हो जाएंगे। सर मेरे बेटे का बहत्तर क्वेश्चन राइट है, सामान्य ग्रामीण कोटे से प्रथम सूची में नाम आया नहीं तो दूसरी सूची में भी आएगा या नहीं? जी बिल्कुल प्रथम सूची में नाम आएगा आपका, अगर नहीं आया तो दूसरी में कंफर्म है, पहले में आना चाहिए। वैसे आप दूसरी का नाम लिए इसलिए मैं भी दूसरी का नाम ले ले रहा हूं, वरना आपके बच्चे का प्रथम में नाम आएगा। सर नमस्कार, मैं विक्रांत बघेल ओबीसी ग्वालियर ग्रामीण मध्य प्रदेश, हंड्रेड में 86.25 है बाबू, selection ओबीसी से है, कंफर्म होना चाहिए।
बहुत नंबर है। सर मेरा नाम Vandana Dhruve, S T girl, 66.25 number है, ढिढोरा जिला, एससी से हैं, एसटी से हैं, इसलिए उम्मीद करता हूं वंदना जी कि आपके एडमिशन हो जाए इस बार, वरना नंबर तो थोड़े आपके कम है। बॉय 91.25 जी, 91.25 एसटी से हैं, कंफर्म एडमिशन होगा, कोई रोकेगा नहीं बाबू, बड़े जीनियस हो आप। आगे चलते हैं। सर मेरा नाम Anshuman Yadav, Haryana, 95 marks, OBC urban boy. अच्छा 95 मार्क्स आपके हैं अंशुमान यादव जी, कोई नहीं रोक सकता भाई बिरादर, कोई रोक नहीं सकता आपको अंशुमान यादव, कंफर्म आपका एडमिशन होगा। सर मुझे 93.75 मिले हैं, अर्बन एससी गर्ल, मेरा selection होगा। 93.5 पे आप एससी गर्ल होके कह रही हैं कि मेरा एडमिशन होगा कि नहीं होगा? होगा, 28 सीट है ना आपकी, सब ग्रामीण वाले थोड़ो नहीं होंगे, कुछ तो अर्बन वाले होंगे ना, उसमें 25 ठो आपके है तो आप भी होंगे उसमें एक ठो। सर मेरा नाम नीतू चौहान है, 72.5 मार्क है, एससी हूँ, ग्रामीण हूँ, तो बिल्कुल selection है भाई। जनरल अर्बन वाले को बोल रहे हैं हम, तो एससी वाले आपको और, और साथ में ग्रामीण है तो बिल्कुल होगा। सर मैं छत्तीसगढ़ बलरामपुर जिले से दुर्गेश कुमार कुशवाहा। अरे दुर्गेश जी क्या बात है, आपके तो नाम पढ़ने में ही मजा आ जाता है। 5 ब्लॉक है और 40 सीट है, 67 क्वेश्चन सही है, रीजनिंग 39 14 जी 30। मैंने एक बार आपको बताया दुर्गेश जी, कंफर्म एडमिशन होंगे, मान के चलिए आप 5 ब्लॉक कह रहे हैं, 40 सीट होगी तब, हाँ जी 40 सीट लिखा भी है, तो भी 67 क्वेश्चन बहुत होते हैं, 13 ही तो गलत है। तो आप यकीन करिए ना, 40 सीट है, 40 में 13 गलती करने वाले आपके जिले में बहुत मिलेंगे, आप बिल्कुल ना घबराइए, एडमिशन बच्चे का होगा, कंफर्म होगा। गुरुजी प्रणाम, मैं आप से शायद कुछ दिन पहले मिले होते तो शायद इतनी परेशानी नहीं होती। गुरुजी मैं जनरल रूरल बॉय हूँ, हमारा 69 क्वेश्चन सही है, सेलेक्ट तो होगा नहीं, वेटिंग की उम्मीद कर सकते हैं। मेरे डिस्ट्रिक्ट में 21 ब्लॉक हैं, मेरे में अंठावन बच्चे फॉर्म भरे थे मेरे ब्लॉक से, आपके ब्लॉक से अंठावन बच्चे फॉर्म भरे थे। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, नमस्कार जितेश जी, मैं ये जानना चाह रहा हूं कि आप कह रहे हैं 69 क्वेश्चन है तो मेरा selection इतना क्यों भाई, इतना क्यों निगेटिव सोच रहे हैं आप? किसने कह दिया आपका selection नहीं होगा? भाई जनरल है इसलिए कह रहे हैं, शायद इसलिए कह रहे हो, ऐसी बात नहीं है। आपके आपके यहां हो सकता है 58 में आप ही हो 69 क्वेश्चन सही करने वाले, तो फिर किसका होगा? ये भी तो मैंने बताया है। कहा इतना जल्दी निराश हो गए आप? आ, Navodaya ही पढ़ाता है क्या? आप 69 क्वेश्चन सही करने वाले भी पॉजिटिव होइए प्रभु, आपको बहुत आगे जाना है, ऐसे क्यों निराश हो रहे हैं? उम्मीद रखिए बहुत आगे जाएंगे, हैं? और अभी हिम्मत छोड़ो नहीं छोड़िए।
मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। अरे आपका selection होने जा रहा है, काहे घबरा रहे हैं? हमारी दुआ लग जाए आपको। सतारा से हूं, ओबीसी ग्रामीण, 76 क्वेश्चन सही है, 95 मार्क्स, 100% selection है भाई। सर रिजल्ट कब आएगा? जवाब मिलेगा। सर जी मैं रतन डिस्ट्रिक्ट में हूं, 75 नंबर हैं, 75 नंबर हैं जी, थोड़े से प्रॉब्लम होंगे बट उम्मीद करिए अभी आप। Sir please I am Alok Salwan from the Himachal Pradesh. Sir मेरे 65 क्वेश्चन ठीक है, हम्म जी 65 सही है तो आप उम्मीद करिए सालवान जी, उम्मीद करिए कि आपके selection हो जाए इस बार, आप Navodaya में जाए। हैं सर मेरे बेटे को 82.5 मार्क्स हैं, बुद्धिमत्ता में 36, मराठी 16 में है, 82.5 मार्क खराब तो नहीं है भैया, selection होइला, बिल्कुल होइला। सर मैं आदित्य कुमार बिहार से हूँ, 72 क्वेश्चन सही है जी, 70 प्लस क्वेश्चन वाले बिल्कुल उम्मीद करें उनके selection कंफर्म है। जनरल ग्रामीण 90% और उत्तर प्रदेश selection होगा प्रभु। सर आज तो परिणाम देखते देखते पूरे दिन बीत गए और मोबाइल की बैटरी भी बैठ गई, अब कब आएगा रिजल्ट सर जी कंफर्म। अरे भाई शर्मिंदा ना करो हमें प्रभु, शर्मिंदा ना करो प्रभु, हमें भी बड़े कष्ट हैं। अभी मैं आपको बता रहा हूं पूरी बात, थोड़ा सा और रुक जाइए, जवाब दे लेने दीजिए। Sir my name is the Zoya Parveen, belong from the Araria Bihar, date of birth बाईस बारह पाँच दो हजार बारह, rural female and OBC. My 90% question is the true, please tell about my result. जी अगर 90% रिजल्ट क्वेश्चन मतलब नंबर आपके हैं तो मैं कहूंगा परवीन जोया, जोया परवीन जी आपके selection भी कंफर्म है। सर मैं झारखंड झारसुगुड़ा उड़ीसा का हूं, अर्बन एसटी, एसटी से 90% बट अर्बन ये निगेटिव ना, तो एसटी से 90% 25 सीट आती है ना प्रभु, 25 सीट ही आपके लिए बहुत है, उसी में आप selection लीजिएगा, क्या जरूरत है, है? एक ही ना चाहिए, selection है कंफर्म, मान के चलिए, उम्मीद करिए। और ये मेरे, मेरे द्वारा बताई गई बातें बहुत जल्दी सही होने वाली है। दुआ करूं ऊपर वाले सब लोगों का हो जाए जिन्होंने कमेंट किया, और कभी निराशा इनको ना मिले जीवन में, हमेशा ये खुश रहे। आइए अब बात करते हैं मेन पॉइंट वाली, जिसके लिए आप ढेर सारे लोगों ने हमको भी खरी खोटी तो सुनाई होगी मन में, मास्टर साहब बोल गए रिजल्ट आया नहीं। भाई आज 15 है, कल 16, आज 16 है, कल 17 है, 17 को क्या पड़ रहा है रविवार, 18 को सोमवार। गुरु पूरी उम्मीद करता हूं कि 18 को आपके रिजल्ट आ जाए और हमको ये ताने आपके ना सुनने पड़े। मैं बिल्कुल उम्मीद करता हूं और 18 को रिजल्ट आपके आ जाने चाहिए।
सब कुछ ठीक चल रहा है, तो रिजल्ट 18 को आपको आ जाने चाहिए। अगर 18 को रिजल्ट नहीं आते हैं तो जरूर मैं कल आपको ये बताऊंगा कि रिजल्ट आने में देरी क्यों हो रही है, लेकिन 18 को रिजल्ट आपके आ जाने चाहिए। मुझे पूरा उम्मीद है और Navodaya हमें भी निराश नहीं करेगा, आपको भी निराश नहीं करेगा। और आपको कमेंट मेरे आपके जो थे उनके जवाब जो हमने दिए वो आपको कैसे लगे, आप हमें एक बार फिर कमेंट करके जरूर बनाइएगा, बताइएगा और अपना प्यार इसी तरह मेरे साथ बनाए रखिए। और जब हम लोग पढ़ेंगे Navodaya 2025 के लिए तो आपके ऐसे ही प्यार की मुझे बहुत जरूरत है और वहां पर मैं चाहता हूं आपके बच्चे की मदद करना, और ऐसी मदद कि जिसे आप भी ना भुला पाए, हम भी ना भुला पाए। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।